नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, मुख्य चुनाव आयुक्त सुशील चंद्रा ने मंजूर हाशमी का शेर पर चुनाव की डेट जारी कर दी है। उन्होंने बोला है, यकीन हो तो कोई रास्ता निकलता है, हवा की ओट भी लेकर चिराग चलता है। चुनाव आयोग के द्वारा कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट तय किए गए हैं। उन्होंने बोला है, कोविड सेल्फ इलेक्शन ही हमारा लक्ष्य है। पाँच राज्यों में 690 सीटों पर होंगे चुनाव। कोरोना में चुनाव कोरोना में चुनाव चुनौतीपूर्ण है। अट्ठारह पॉइंट चौंतीस लोग करेंगे वोट, पच्चीस पॉइंट नाइन लाख लोग पहली बार वोट करेंगे, जिसमें ग्यारह पॉइंट चार लाख महिलाएँ होंगी। चुनाव में कुल दो लाख पंद्रह हज़ार तीन सौ अड़सठ पोलिंग बूथ बनेंगे। कोरोना के बीच चुनाव कराना ही हमारा कर्तव्य है। चुनाव में कोरोना के नियम का सख्ती से पालन किया जाएगा। बुजुर्गों, दिव्यांगों और कोविड संक्रमितों के लिए पोस्टल बैलेट सुविधा होगी। 1500 की जगह इस बार सिर्फ 1250 लाख लोग ही बूथ पर होंगे। बूथों की संख्या में 16 परसेंट का इजाफा किया गया है। उम्मीदवार ऑनलाइन पर्चा दाखिल कर सकते हैं। यूपी समेत पाँच राज्यों में जो चुनाव होने वहाँ पे आचार संहिता तत्काल लागू कर दी गई। आम आदमी गड़बड़ी की फोटो के लिए सी विजिल ऐप में खींच कर अपलोड कर सौ मिनट के अंदर कार्रवाई कर सकता है। राजनीतिक दलों को भी अपने उम्मीदवारों की क्रिमिनल हिस्ट्री को वेबसाइट के होम पेज पर डालना होगा और यह भी बताना होगा उनका चयन आयोग उनका चयन क्यों किया गया है। पंद्रह जनवरी तक कोई भी रैली, रोड शो, पदयात्रा की अनुमति नहीं है। पाँच राज्यों में पोलिंग का टाइम एक घंटे बढ़ाया गया है। राजनीतिक दलों और उम्मीदवारों को सलाह दी जाती है कि वह डिजिटल और वर्चुअल प्रकार प्रचार को ही वरीयता दें। रात आठ बजे से सुबह आठ बजे तक कोई कैंपेन नहीं होगी। कैंपेन कर्फ्यू रहेगा। डोर टू डोर कैंपेन में सिर्फ पाँच लोग ही रहेंगे, आयोग के द्वारा कहा गया है। सभी पार्टी सोशल मीडिया पर कोई हेट स्पीच, फेक न्यूज़ को बढ़ावा ना दें। दोस्तों, जो यूपी में चुनाव होने हैं वो सात चरण में चुनाव होने हैं। पहले चरण में जो ज़िले हैं वो हैं दस मई दो हज़ार बाईस को जो होगा, पंद्रह जिलों की तिहत्तर सीटों पर चुनाव होगा। इसमें ज़िले हैं शामली, मुजफ्फरनगर, बागपत, मेरठ, गाजियाबाद, गौतम बुद्ध नगर, हापुड़, बुलंदशहर, अलीगढ़, मथुरा, हाथरस, कागरा, आगरा, फिरोजाबाद, एटा और कासगंज। दूसरे चरण जो चौदह फरवरी 2022 को होना है, इसमें सड़सठ विधानसभा क्षेत्रों में चुनाव होंगे और इसके द्वारा जिले तय किए गए हैं सहारनपुर, बिजनौर, मुरादाबाद, संभल, रामपुर, बरेली, अमरोहा, पीलीभीत, लखीमपुर खीरी, शाहजहांपुर और बदायूं। तीसरा चरण तीसरा चरण बारह जिलों की सिक्सटी नाइन विधानसभा क्षेत्रों में तीसरे चरण का चुनाव होगा। इसमें फर्रुखाबाद, हरदोई, कन्नौज, मैनपुरी, इटावा, औरैया, कानपुर देहात, कानपुर नगर, उन्नाव, लखनऊ, बाराबंकी और सीतापुर हैं। चौथा चरण तेईस फरवरी 2022 को होगा, जिसमें बारह जिलों के तिरपन विधानसभा क्षेत्रों में होगा। प्रतापगढ़, कौशाम्बी, इलाहाबाद, जालौन, झांसी, ललितपुर, महोबा, हमीरपुर, बांदा, फतेहपुर, रायबरेली और चित्रकूट।
पांचवा चरण 27 फरवरी 2022 को होगा, जिसमें बावन विधानसभा क्षेत्रों में पांचवें चरण के ग्यारह जिलों में चुनाव होंगे। बलरामपुर, गोंडा, फैजाबाद, अंबेडकर नगर, बहराइच, श्रावस्ती, सिद्धार्थनगर, बस्ती, संत कबीर नगर, अमेठी और सुल्तानपुर। छठा चरण तीन मार्च 2022 को होगा। इसमें उनचास विधानसभा क्षेत्रों के लिए जिले तय किए गए हैं। महाराजगंज, कुशीनगर, गोरखपुर, देवरिया, आजमगढ़, मऊ और बलिया। सातवां चरण चालीस विधानसभा के लिए होगा। इसके द्वारा जिले तय किए गए हैं गाजीपुर, वाराणसी, चंदौली, मिर्जापुर, भदोही, सोनभद्र और जौनपुर। दोस्तों, ये जो चुनाव होंगे और इसका जो रिजल्ट होगा वो 10 मार्च को आ जाएगा। तो दोस्तों, मेरे द्वारा जो वीडियो लाई गई है, अगर आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। और कोई भी नया क्वेश्चन आपके पास आता है तो उसको कमेंट बॉक्स में कमेंट करें और डिस्क्रिप्शन में दिए गए टेलीग्राम चैनल के लिंक को भी ज्वाइन करें। धन्यवाद।